हेलो दोस्तों, welcome to my technical fast YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपका आधार कार्ड खो जाता है या फिर डैमेज हो जाता है तो गाइज आप यूआईडीएआई के वेबसाइट से डाउनलोड कर लेते हैं या फिर आप किसी नजदीकी साइबर कैफे पर जाते हैं और अपना आधार कार्ड डाउनलोड करा लेते हैं। लेकिन दोस्तों ऐसी सिचुएशन में, ऐसी स्थिति में अगर आपका pan card डैमेज हो जाता है या फिर आपका pan card खो जाता है तो आप क्या करेंगे, आप कहाँ पर जाएंगे और आप किस तरह से आप अपने pan card को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है, आप एनएसडीएल या फिर यूटीआई की वेबसाइट पर जाएंगे और वहां पर अपने डुप्लीकेट pan card के लिए अप्लाई करेंगे, सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे, फिर उसके बाद में वो डॉक्यूमेंट्स आपको बाई पोस्ट यूटीआई और एनएसडीएल के ऑफिस में भेजने होंगे, उसके बाद ही आपका pan card बन करके आता है। तो दोस्तों ये काफी जटिल प्रोसेस है, काफी डिफिकल्ट प्रोसेस है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप सिंपल तरीके से बिल्कुल इजी प्रोसेस करके आप सिर्फ जस्ट टू मिनट में अपना pan card कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं अपना pan card online download करना और pan card download print portal के बारे में जानना तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, काफी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। तो चलिए दोस्तों ये वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और गाइस बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस pan card download करने के लिए आपको इस वेबसाइट पर आना है वन टच print डॉट कॉम। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पर जैसे कि आप क्लिक करते हैं तो इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि होम, लॉगिन, कॉन्टैक्ट। कॉन्टैक्ट करने का ऑप्शन यानी कि अगर आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस पर क्लिक करेंगे तो आप जब इसकी आईडी लेते हैं, अगर आपको आईडी लेने में कोई दिक्कत आ रही है या फिर इस पोर्टल से रिलेटेड कुछ भी आपको दिक्कत आ रही है तो यहाँ पर आपको अपना नाम, ईमेल आईडी, व्हाट्सएप नंबर और जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है वो लिखकर आप सबमिट करेंगे तो इस वेबसाइट की जो टीम है, टीम के पास आपका मैसेज पहुंच जाएगा, टीम आपको रिप्लाई करेगी। अगर आप यहाँ से मैसेज करने के नहीं चाहते हैं तो आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस ऑन व्हाट्सएप पर क्लिक करेंगे तो इनका जो व्हाट्सएप नंबर है आप व्हाट्सएप नंबर पर पहुंच जाएंगे, तो इनसे डायरेक्टली व्हाट्सएप चैट भी कर सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिया गया है, ये चीज हम बाद में बताएंगे। चलिए हम इस आपको दिखाते हैं pan card आपको कैसे डाउनलोड करना है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर यूजर नेम और पासवर्ड डाल करके आपको लॉगिन करना है। यूजर आईडी और पासवर्ड कैसे मिलेगा आपको वीडियो के लास्ट में आपको पता लग जाएगा। सबसे पहले हम देखते हैं pan card कैसे डाउनलोड करना है। तो यूजर नेम, आईडी, पासवर्ड डाल करके आप यहाँ पर सिंपली लॉगिन करेंगे। उसके बाद में गाइस जैसे कि आप इसके अंदर पोर्टल के अंदर लॉगिन हो जाते हैं तो यहाँ पर आपको काफी सारे चीजें मिल जाएंगी, जैसे कि यहाँ पर एक फुल डेमो वीडियो भी दी गई है टीम की तरफ से। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसके अंदर जितनी भी सर्विसेज है उनको कैसे यूज करना है इस वीडियो के अंदर कंप्लीटली बताया गया है। अब हम यहाँ पर आते हैं, इस पोर्टल के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर काफी सारे आपको ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि आप यहाँ पर आधार कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं, आधार कार्ड बाय फिंगरप्रिंट और बाय ओटीपी। अगर आपको मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है या फिर नहीं है उससे कोई मतलब नहीं है, आप किसी दूसरे नंबर पर भी ओटीपी मंगा करके या फिर फिंगरप्रिंट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और एडवांस यानी कि मैनुअल ऑप्शन भी यहाँ पर दिया गया है। उसी तरह से यहाँ पर आप वोटर कार्ड ईपिक नंबर से भी डाउनलोड कर सकते हैं और मैनुअल अगर आप करना चाहते हैं तो यहाँ पर वोटर कार्ड भी आप मैनुअल डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे pan card download करना। अगर आप देखना चाहते हैं वोटर कार्ड कैसे डाउनलोड करना तो चैनल पर जाइएगा। इससे पहले जो वीडियो है वो।
आपको voter card कैसे download करना उसके ऊपर इस portal की आ चुकी है। उसी तरह से अगर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर रजिस्ट्री की कुछ सर्विस दी गई है, जैसे आय जाति स्थायी और राशन कार्ड भी आप यहाँ से ऑनलाइन कर सकते हैं। दोस्तों काफी अमेजिंग सर्विसेज आपको यहाँ पर मिलने वाली हैं। उसके लिए pan card अगर आप download करना चाहते हैं तो यहाँ पर आएंगे और सिंपली न्यू pan card पर क्लिक करेंगे। तो देखिए जैसे आप न्यू pan card वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमने पहले ही एक एंट्री करके रख रखी थी, यानी कि हमने पहले ही एक pan card print करके इस पे डेमो देखा था। तो चलिए हम जानेंगे नया pan card download करना, तो हम सिंपली यहाँ पर जनरेट न्यू pan card पर क्लिक करेंगे। दोस्तों उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा इस portal के अंदर जितनी भी सर्विसेज हैं, ये जो टैक्स से चलते हुए आपको नजर आ रहे हैं, ये सारी सर्विसेज इसमें बताई गई हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या क्या इसके portal के अंदर सर्विसेज आपको देखने को मिलेंगी। तो चलिए pan card download करने के लिए हम जनरेट न्यू pan card पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में गाइस आपको जो pan card नंबर है वो आप pan card नंबर यहाँ पर डालेंगे और जो आपका pan card पर नाम है वो डालेंगे, फादर्स नेम यहाँ पर डालेंगे और डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर डालनी है कंप्लीटली। उसके बाद में यहाँ पर आपको अपना एक फोटो लगाना है और उसके बाद में आपको यहाँ पर अपना चूज फाइल करके आपको यहाँ पर अपना सिग्नेचर लगाना है। उसके बाद में गाइस जैसे कि आप यहाँ पर सिग्नेचर लगा देते हैं और सारा फॉर्म ये कंप्लीट हो जाता है, यानी कि आपको यहाँ पर केवल सिक्स ऑप्शन भरने हैं। उसके बाद में आपको सिंपली इंसर्ट पर क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे कि आपने देखा यहाँ पर हमारे पास मैसेज आ चुका है सक्सेसफुली इंसर्टेड, यानी कि आपकी जो भी डेटा है, जो भी आपकी डिटेल है वो सक्सेसफुली इंसर्ट हो चुकी है। अब आपको यहाँ पर सिंपली pan card वाले ऑप्शन पर दोबारा आना है और यहाँ पर न्यू pan card वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं इस portal को आप अपने मोबाइल के अंदर भी यूज कर सकते हैं और अपने लैपटॉप के अंदर भी यूज कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर फर्स्ट एंट्री सुदर्श के नाम से थी और सेकंड एंट्री हमने चरण सिंह यानी कि जो इनका pan card है वो download करा है। अब आपको यहाँ पर सिंपली प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आपका pan card ओपन होकर के आ जाएगा। आने के बाद में आप जैसे नीचे जाएंगे तो आप पे ई pan card है, आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको जो फिजिकल pan card है वो भी आपका सिंपली आपके सामने शो हो जाएगा। अब आपको इसको कट करके आप इसको प्रिंट भी कर सकते हैं या फिर आप इसको पीवीसी कार्ड में प्रिंट करा भी सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि यहाँ पर फोटो भी, सिग्नेचर भी, सारी चीजें बिल्कुल करेक्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। दोस्तों अगर आप चाहते हैं इसको pan card या फिर आधार कार्ड या फिर voter card download करना तो अब हम बात करते हैं इसकी आपको आईडी कैसे लेनी है। तो चलिए हम अपनी आईडी को कर देते हैं लॉग आउट। तो दोस्तों आईडी लेने के लिए आपको यहाँ पर होम पेज पर आना है। होम पेज पर जैसे ही आप आएंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आप कॉन्टैक्ट अस पर जाएंगे तो इनसे व्हाट्सएप पर भी आप डायरेक्टली चैट कर सकते हैं और आप यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन पर आएंगे। जैसे आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर आएंगे तो यहाँ पर आप जो भी आईडी लेना चाहते हैं, जैसे कि रिटेलर, डिस्ट्रीब्यूटर, सुपर डिस्ट्रीब्यूटर। अगर आप रिटेलर लेते हैं तो केवल आप ही रहेंगे, अगर आप डिस्ट्रीब्यूटर लेते हैं तो अपने अंडर में कितने भी रिटेलर ऐड कर सकते हैं। अगर आप सुपर डिस्ट्रीब्यूटर लेते हैं तो अपने अंडर में डिस्ट्रीब्यूटर, रिटेलर अनलिमिटेड ऐड कर सकते हैं। इसी तरह से अगर आप पार्टनर ऐड में लेते हैं तो आप अनलिमिटेड डिस्ट्रीब्यूटर, सुपर डिस्ट्रीब्यूटर और रिटेलर ऐड कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर की आईडी का रजिस्ट्रेशन करते हैं। और गाइस सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना नाम डालना है, उसके बाद आपको अपनी यहाँ पर ईमेल आईडी और यहाँ पर आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर और यहाँ पर मेल या फिर फीमेल है जो भी है वो सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर आपको अपना सिटी या फिर आपको गांव का नाम डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में गाइस जैसे कि आप सारी अपनी कंप्लीट डिटेल यहाँ पर डाल लेते हैं तो उसके बाद में आपको यहाँ पर सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपकी आईडी और आपका पासवर्ड यहाँ पर आपको मिल जाएगा। आपको इस आईडी को कॉपी कर लेना है, यानी कि आईडी जो मिलती है वो वेबसाइट की तरफ से मिलती है और पासवर्ड जो होता है वो आपका मोबाइल नंबर होता है। अब आपको सिंपली इस आईडी और इस पासवर्ड को कॉपी कर लेना है या फिर आपको इसका स्क्रीनशॉट या फिर आपको कहीं पर नोट करके रख लेना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप क्लिक here पर क्लिक करते हैं तो जो भी आपका आईडी और पासवर्ड था वो आपको यहाँ पर डालना है। डालने के बाद में आपको सिंपली यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करते हैं तो अब आपका यहाँ पर आईडी क्रिएट हो चुकी है, लेकिन आप जब तक अपनी आईडी में कुछ भी डाउनलोड नहीं कर सकते हैं, किसी भी सर्विस का फायदा नहीं ले सकते हैं जब तक आपकी आईडी एक्टिवेट नहीं होगी। दोस्तों आईडी एक्टिवेट करने के लिए अगर आपने डिस्ट्रीब्यूटर का रजिस्ट्रेशन कराया है तो यहाँ पर आपको तीन सौ निन्यानवे रुपए का रिचार्ज करना होता है और अगर आपने रिटेलर का आईडी क्रिएट करी है तो यहाँ पर एक सौ निन्यानवे रुपए का आपको रिचार्ज करना होता है। यानी कि जिस तरह की आपने आईडी क्रिएट करी है उसी तरह का आपको रिचार्ज करना होता है। तो दोस्तों जैसे ही आप रिचार्ज करते हैं उसके कुछ ही समय बाद आपकी आईडी एक्टिवेट हो जाएगी। तो उसके बाद में आप कोई भी सर्विस को यूज कर सकते हैं, कुछ भी चीज यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। रिचार्ज करने के लिए आपको जैसे कि मान लीजिए डिस्ट्रीब्यूटर का रिचार्ज करना है तो आपको सिंपली रिचार्ज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे आप रिचार्ज वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक क्यूआर कोड दिया गया है, तो आप सिंपली इस क्यूआर कोड को अपने मोबाइल के एप्लीकेशन में जिससे भी आप पेमेंट करना चाहते हैं, जैसे गूगल पे, पेटीएम या फिर फोन पे, जिससे भी आप रिचार्ज करते करना चाहते हैं उसको इस क्यूआर कोड को स्कैन करेगा और यहाँ पर आप रिचार्ज कर देंगे तो कुछ ही समय बाद आपकी आईडी एक्टिवेट हो जाएगी। दोस्तों अगर आप रिचार्ज करना चाहते हैं तो जैसे कि आप यहाँ पर होम पेज पर आ जाते हैं तो होम पेज पर भी यहाँ पर रिचार्ज का ऑप्शन दिया गया, अगर आप इस पर क्लिक करके भी आप यहाँ पर वापस आ जाएंगे। तो गाइस इस तरह से आप इस पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, आईडी को एक्टिवेट कर सकते हैं और इन सर्विस को यूज करके एंजॉय ले सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो काफी अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और दोस्तों ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.